गाइस आज हम बात करेंगे diploma in ct scan technology course के बारे में, जो इस टाइम बहुत ज़्यादा डिमांड में है। ज़्यादातर बच्चे ट्वेल्थ पास करने के बाद इसमें एडमिशन ले रहे हैं और अपना अच्छा करियर बना रहे हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको ct scan technician के बारे में सारी जानकारी देंगे कि इस, इसमें एडमिशन कैसे होगा, इसकी फ़ीस कितनी है, इसका स्कोप क्या है और इसके कौन कौन से टॉप कॉलेज हैं जहां से आप ये कोर्स कर सकते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए आप आखिर तक, और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो गाइस शुरू करते हैं। गाइस पहले हम बात कर लेते हैं diploma in ct scan technology course है, ये क्या है। तो दोस्तों इसके अंदर जो है आपको किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर जो है जॉब मिल जाएगी, जिसमें आपका जो वर्क होगा वो होगा ct scan करना। आपने देखा होगा बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में ct scan रूम होता है जिसके अंदर ct scan वगैरह होते हैं। ct scan की एक ऐसा प्रोसेस होती है जिससे हमारे बॉडी के अलग अलग पार्ट्स के अलग अलग पिक्चर्स वगैरह लिए जाते हैं। तो इस ct scan का वर्क ही आपका रहेगा। इस कोर्स को करने के बाद आप, आप अपना अच्छा करियर बना सकते हैं। आप एक ct scan technician के रूप में वर्क कर सकते हैं और आप अगर अपना खुद का ct scan सेंटर खोलना चाहें तो आप वो भी खोल सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस कोर्स के बारे में। तो दोस्तों इस कोर्स की फुल फॉर्म होती है diploma in ct scan technology, या इसे हम ct scan technician भी कह सकते हैं। इस कोर्स की अगर हम ड्यूरेशन की बात करें तो ये दो साल का कोर्स होता है। और अगर हम इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें कि इसमें एडमिशन लेने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, तो मार्क्स से, और आपका जो सब्जेक्ट होना चाहिए पीसीबी या फिर पीसीएम से आपने अगर ट्वेल्थ पास कर लिया है तब आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अगर इसके हम एडमिशन प्रोसेस की बात करें कि इसमें एडमिशन कैसे होता है, तो आपको जो है दोस्तों मेरिट बेस पर डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगा। और अगर हम इसकी फ़ीस की बात करें कि इसकी फ़ीस कितनी होती है, तो ये दो साल का कोर्स होता है जिसमें आपकी एक साल की फ़ीस सत्तर हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये साल सालाना हो सकती है। ये अलग अलग कॉलेज पर डिपेंड करता है कि किस कॉलेज ने कितनी फ़ीस रखी है, लेकिन जो है आपकी नॉर्मल फ़ीस, एवरेज फ़ीस सत्तर हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक हो सकती है। अब बात कर लेते हैं इसकी सैलरी के बारे में। तो इसकी तो दोस्तों सैलरी है वो आपको स्टार्टिंग सैलरी बीस हज़ार रुपये से पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ तक मिल सकती है, और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा आपकी सैलरी भी बढ़ सकती है। अब बात कर लेते हैं इसमें अपने वर्क की, तो आप अपना खुद का इसमें ct scan सेंटर खोल सकते हैं और अपनी इनकम को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके इंडिया के अंदर टॉप कॉलेज जहां से आप ये कोर्स कर सकते हैं। तो आप गाइज ये लिस्ट देख सकते हैं, ये सारी पूरी लिस्ट है, ये सेवन टॉप कॉलेज है जहां से आप जो है ये कोर्स कर सकते हैं। तो गाइज अगर आपने ट्वेल्थ पास कर लिया है तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं और अपना अच्छा करियर बना सकते हैं।